हलो फ्रेंट्स वेलकम टो आई चैनल स्टडी फोर यू सो गाई जैसा कि आज आज आपका रेलवे ग्रुबडी का 17 अगस्त का सभी सिप्टों का एक्जाम हो गया दोस्तों जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% accurate answer के साथ जो है इस वीडियो मैं बताऊंगा तो देख लेते हैं कि किस परकार के जो है आज आपके 17 अगस्त के सभी सिप्टों के एक्जाम में जो आप प्रेश्ट न पूछे गया है उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेल्वे गुरुबडी से रिलेटेड पलपल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिजेगा और बगल में यह आपको एक बैल ऐकन यानि घंटे का निशान भी दिख रहा होगा तो आप उसे भी जरूर प्रेस कर दिएगा तो चले विडियो को स्टार्ट करते हैं तो आज का जो आपका पहला कुश्चन है था कि विस्व दूरलब रोग दिवश यानि वर्ल्ड रियर डीजीज डे यह जो आपका कब मनाय जाता है तो द चुश्चर विस्व खयर बनाया जाता है था इनीमुर्ती के वेनु गूपाल जो कारिका लेना यह कब तक बढ़ाया गिया है तो देखें जहां पे option में आपका 2019, 2020, 2021 और 2022 दिया हुआ था तो देखे केके वेनु कुपाल का जो कारेका लेना ये 2022 में बढ़ाया गया है तो 2022 आपका correct answer होगा next question आपका यहाप रहता कि संबिधान ये जो कब लागू हुआ था देखे exact ये question नहीं पूछा गया था लेकिन जो सारांस निकल कर रहता ना question का वो यही आता तो देखे संबिधान जो है मैं आपको बता दू कि 26 नॉमबर 1949 को जो है इसे ग्रहन किया गया था और 26 जनवरी 1950 को जो है इसे परवित यानि लागू किया गया था तो 26 जनवरी आपका correct answer होगा नेक्स्ट को शाप कर रहता कि 2011 की जनगन्ना के अनुशार 8.6% यह जो है कौन सी भासा बोली जाती है तो देखे मैं आपको बता दू कि 2011 की जो जनगन्ना होई थी उसके according यह जो आपका बांगला भासा था ना यह भारत में दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भासा थी जो कि आपका 8.03% जो है यह बोला करते थे लोग तो बंगाली भासा आपका यहाँ पे correct answer होगा 43.6% लोग जो है यह मातरी भासा हिंदी को बोला करते थे तो यह भी आपको ध्यान में रखना है 7.09% मराटी भासा भोलने वाली की संक्या थी जो कि आपका तीसरी सबसे बड़ी संक्या थी 2011 की जनगना के अनुशा वही अगर तेलगू भासा की बात कर ले तो तेलगू भासा जो है यह 6.93% जो है यह बोली जाती है तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश आपका यहाँ पराइदा की सरदार सरोवर बांध बनाया गया है उससे क्या लाब हुआ है तो देखें मैं आपको बता दू कि सरदार सरोवर बांध जो है यह आपका गुजरात राज्य में नर्मदा नदी पर बनाया गया है और सरदार सरोवर बांध में ज किस कारण से दिखाई देता है तो देखे मैं आपको बता दू कि पानी का कोई भी रंग नहीं होता है लेकिन सूरिक प्रकाष के परिकर्णन न sociology कारण हमें ये निला दिखाई देता है जैसे कि मैं आपको बता दू कि सूरज की किर्णों में मौझूद जो आपके बैगनी हरा पीला नारंगी और लाल का जो होता है ना वह समुद्र जो है वह अवसोसित कर लेता है लेकिन नीले रंग की जो वेबलेंट होती है ना वह छोटी होती है जिस कारण से वह परिवर्थित हो जाता है तो प्रकाश के एंसर होगा नेक्स्ट कोश है आपका आप रहादा की नेम दग कमर्सियल यूनिट ऑफ इलेक्टरिक एनरजी यानि विदुत इर्जा उर्जा की जो है वानीजीक इकाईं क्या होता है तो देखें विदुत उर्जा का जो वानीजीक इकाईं है ना ये किलो वाट आवर या कि द्वारा जो है वैलिंस्ट किया जाता है तो कंजर्वेशन ऑफ मास आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट अप के यहां पर रहा था कि 2021 में किस पैरा एथलेट को जो है मेजर ध्यांचंद्र पुरुषकार दिया गया है तो देखें मैं आपको बता दू कि 2021 में टोटल 12 पर खिलाडियों को जो है मेजर ध्यांचंद खेल रहतने पुरुषकार दिया गया है और मनीश नर्वाल ऐसे जो पैरा अथलेट थे जिने मेजर ध्यांचंद पुरुषकार दिया गया था तो मनीश नर्वाल आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट अप का यहां पर है हुआ था तो 1973 आपका correct answer होगा next question आपके यहाँ पर रहा था कि निव लेंड का अस्टक नियम के according किस ततों का गुण जो है वो एक जैसा होता है तो देखें निव लेंड जो अस्टक नियम दिये थे ना उसके recording लिथियम और सोडियम के गुण धर्म जो होते हैं वो आपके एक समान होते हैं तो लिथियम और सोडियम आपका correct answer होगा next संब्म भारत में पंचाहतीर राजववस्ता यह जो सम्विदान संसोधन के द्वारा इस्पारित किया गया था्ट तो 73 शंविदानSomeसोधना आपका correct answer होगा और मैं आपके बतादो कि इस शंविदानव तो अधिनियम द्वारा संविदान में भाग नौ के अंतरगत जो है पंचाहती राजसे संबंदित उपवंदों की चर्चा अनुछे 243 में भी यह किया गया है वहीं अगर 73 शमिधान संसोधन की बात कर ले तो इस समिधान में 11 अनुसूची जोड़ी गई थी और इसके तह जो है पंचाहतों के अंतरगत 29 विसेयों की स्य प्रकास प्रवर्तन में एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बीच कितना डिग्री का जो है एंगल बनता है तो यह 90 डिग्री का एंगल बनता है नेक्स्ट आप रहादा की चुम्ब के बल रेखा का गुन कौन सा नहीं है तो देखें मैगनेटिक फ सरकुलर जो है यह घुमते रहता है तो यह जो आपसन था ना वका सही यानी गलत दिया वा था, तो कौन सा कतन गलत दिया वा था यह पूशा गया था, लीच्ट अबर निक्स टाप कहया पर मैंठू जो सावर होते है ना यह किस रीतू से श्रम बंदित है तो देखें यह ज सुगती है तो ग्रिश्म रीत्व अ करेक्ट एंसर होगा next घ्रिश्म विखना अफ ऴोário takes least के लिए क्या जाता है तो अरुमर इसका ज grapes सईे जातर है और पूघ नver को जो है इसका युड हो कीजाता है next typ खरता कि गृुप किस त pistachowka आधातवी गुन यानि नन्मैटलिक किरेक्टर जो है वो सबसे ज़़ादा होता है जिसको आपको descending order में बताना था तो देगें गृप सोलन में ये जौ आपका oxygen का सबसे ज़़ादा जो है आपका नन्मैटलिक किरेक्टर होता है उसके बाद sulfur होता है उसके बाद सेलेनियम होता है उसके बाद पॉलानियम होता है तो यह जो करम जीनोंने भी लगाया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कुशन आपका यहाँ पर रहा था कि कौन सा मानोंग अपने नस्ट हुए भाग को जो है आसानी से पैदा यानी रीजनरेट यानी विक्सीत कर लेता है तो देखें यह जो आपका लीवर यानी यकरीत होता है यह आपको जो है रीजनरेट कर लेता है तो यकरीत आप को बता दू कि 14 जो इंटरनेशनल ओलंपियाड 2021 में हुआ था उसमें भाते टोटल भाते 5-6 जो है वो आपके पार्टिशिपेट यानि सामिल हुए थे जिसमें चार जो है वो गोल्ड मेडल जीते थे और एक जो है एक करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट वोशन आपका यहाँ पर रहा था कि पदम स्री 2022 खेल के छेतर में ये जो है किसे दिया गया है तो देखें मैं आपको बता दू कि सुरु समीत अंतिल, स्री परमोध भगत, स्री नीरत चोपड़ा, फैजल अली डार, वंदना कटारिया और अवनी लेकरा इन सभी खिलाडी को जो है खेल के छेतर में 2022 का पदम स्री दिया गया है तो आपके ऑप्सन में जो है अवनी लेकरा दिया वा था तो अवनी लेकरा आपका यहाप एक करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोशन है था कि अनुछे 289A यह जो आपका खिस से संबंदित है तो देखे आटिकल 279A जो है यह आपका GST परिशत की शनरचना वह गठन के प्रावधान से शंबंदित है तो GST परिशत आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक इसके अलावा यह जो आपका बेतवा नदी है ना, यह विंद्याचल की पहाडियों से निकलता है, जबकि आपका तापती जो नदी है ना, यह मद्यपरदेश में सदपूरा की पहाडियों से निकलता है, तो यह फैक्ट भी आपको ध् कर says करनाटक के बारे में तो करानाटक का जो राजधानी आपका बेंगलूर्व है वरत्मान वर्त्मान जो इसके राज्यपाल हैं या आपके ठावर चंद गैलोत थैं लोक सभा depressed की संक्या वह 28 है राज्य सभा सीटों की संक्या 12 है विधान सभा सीटों की संक्या 224 और विधान परिशाद सीटों की संक्या 75 है तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशा आपका यहाँ पर रहा था कि अनुछेद 51 जो कि आपका मुली कर्तब्बी में आता है ये जो आपका किस भाग में आता है तो देखें ये जो आपके फंडामेंटल ड्यूटी जैना ये संभिधान के 42 संसोदन अधिनियम 1976 द्वारा जो है संभिधान के भाग 4 क कि में जो है इसे जोड़ा गया था तो भाग 4 क आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशा आपका यहाँ आप रहा था कि 2022 में CMIE के आकड़ो के अनुशार सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर यानि अनिप्लॉइमेंट रेट जो है ये किस राज्य में है तो देखें 2022 म जो आपका राजस्थान और जम्मु कश्मीर में है राजस्थान और जम्मु कश्मीर में 25 परसेंट है जारखन में 14.5 परसेंट है और बिहार में 14.4 परसेंट है तो ये भी आपको ध्यान में रखना है तो हर्याना आपका यहाँ पे करेक्ट एंसर होगा वहीं अगर सबसे कम बिरुजगारी दर पूछ ले, तो सबसे कम जो बिरुजगारी दर है ना, यह आपका 36 गर्ड राज्य में है, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, वहीं अगर आपसे CMIE का फुलपं पूछ ले, तो देखें, CMIE का जो फुलपं होता है ना, वो Center for Monitoring, Indian Economy होता है, तो इसक फुलपं भी आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोश हम आपके आपराई था कि मानौ विका सुचकांग दोजар बीस में भारत का रैंक पूछा गया था, तो देखें मानौ विका सुचकांग, दोज़ार बीस में जो भारत का रैंक रहा था ना, वो 131 पाइदान पे भ भाते शंगरहाले अधिनियम यानि इंडियन म्यूजियम एक्ट ये जो कब लागू हुआ था तो देखें इंडियन म्यूजियम एक्ट जो है ये आपका 18 मार्च 1910 को जो है ये लागू हुआ था तो 1910 आपका correct answer होगा नेक्स्ट को जो है आपका यहाँ पर रहा था कि मासिन राम मिघाले कि जो ये किस पहाड़ी पर इस्तित है तो देखें आपको जैसा कि पता कि सबसे ज़्यादा जो बारिश है ये मासिन राम पर होता है और मासिन राम मिघाले की ये जो आपका 18 पहाड़ी पर इस्तित है तो तो खासी हिल्स आपका correct answer होगा, next question आपका यहाँ पर रहा था कि नवरोज तेवार, यह जो किस धर्म के द्वारा मनाया जाता है, तो देखें यह जो आपका नवरोज तेवार है ना, यह पारसी लोगों का 9 वर्स माना जाता है, यानि साल का पहला दिन माना जाता है, तो यह आपका पारसी धर्म के द्वारा मनाया जाता है, तो पारसी धर्म आपका correct answer होगा, next question आपका यहाँ पर रहा था कि disease caused by polluted water, question इस परकार से नहीं पूछा गया था, पूछा यह गया था कि इन में से कौन सा आपका जल प्रेदूशक का सूचक है, तो देखें मैं आपको बता पानीशे होते हैं, लेकिन जल प्रेदूशक का सूचक पूछा गया था, तो option में जो आपका e-calli दिया हुआ था, तो देखें e-calli जो है, यह आपका जल प्रेदूशक का सूचक है, तो e-calli आपका correct answer होगा, next question आपका यहाँ पर रहा था कि which part of the plant, sale exchange the gases, यानि गैसों का जो आदान प्रदान है ना, यह पौधे के उतक के किस भाग से होता है, तो देखें, मैं आपको बता दूँ कि पतियों में रंदर नामक, यानि अस्टोमाटा नामक, छोटे चिद्र होते हैं, जिनका उप्योग गैसों के आदान प्रदान के लिए किया जाता है, तो आपका स्टोमाटा आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश है आपका यहाप रहा था कि विच अस्पोर्ट, प्लैड बाई संध्या गुरूंग, यानि संध्या गुरूंग, जिनने 2021 में जो है, द्रोना चारे पुरुषकार दिया गया है, वो जो है किस खेल से संबंदित है, तो जैसा कि आपको पता कि यह जो आपका द्रोना चारे पुरुषकार है, यह खेल के प्रसिचा की, यानि कोश को दिया जाता है, और इनका जो संध्या गुरूंग का जो संबंद है यह बॉक्सिंग, यानि मुक्य बाजी के जो है, यह कोश है, तो बॉक्सिंग आपका यह के द्वारा लगाया गया था और कब तो 1867-68 में किया गया था तो दादा भाई नरोजी आपका correct answer होगा और दादा भाई नरोजी ने जो अनुमान लगाया था वो 20 वेक्थी प्रती आई जो है वो अनुमान लगाया था तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट आपका यहाँ पर रहा था कि वाट इस दा relation between focal length and radius of curvature यानी radius of curvature और focal length के बीच जो है यह आपका relation पूछा गया था तो देखे focus दूरी और वक्रतात रिज्जा के बीच जो relation होता है न वो f equal to r by 2 का होता है तो f equal to r by 2 आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि हाइड्रोजन परियोजना मद्य परदेश के किस जीले में शुरू किया गया है तो देखे यह जो आपका हैड्रोजन परियोजना है न यह आपका मद्य परदेश की गुना जीले में जो है गेल के विजैपूर परिशर में जो इससे अस्थापित किया गया है तो गुना जीला अप्सन में दियोगा तो गुना जीला आपका करेक्ट एंसर होगा जिसमें अंगूठा जो है यह मोशन यानि गति की दिशा को दरसाता है वहीं अगर बात कर रहें उंगली के बारे में तो यह जो आपका बीच वाला उंगली होता है यह आपका मैगनेटिक फिल्ड यानि चुमकिये छेत्र को दरसाता है वहीं अगर बात कर लें इसके बारे में तो ये जो आपका current यानि विदुधारक को दरसाता है तो ये option जो आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका याप रहा था कि हाजी अली दर्गा ये जो आपका कहाँ पर इस्तित है तो देखें ये जो आपका हाजी अली दर्गा है ये मुंबई महरास्टर में इस्तित है तो मुंबई महरास्टर आपका correct answer होगा next question आपका यहाप रहा था कि इन में से कौन सा भासा जो है वो सही सुमेलित नहीं दिया हुआ है तो जहांपे option में आपका केरल में कंणर दिया हुआ था तो देखें यह जो आपका कंणर भासा है ना यह करनाटक राजिक का भासा है तो यह option जो आपका correct answer होगा क्योंकि भासा कौन सा सुमेलित गला दियोवा था यह पूछा गया था वहीं अगर केरल के राजखिये भासा की बात कर ले तो देखें केरल में यह आपका मल्यालम भासा बोला जाता है तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है next question आपका यहाप रहा था तो देखें जब आप क्लोरीन से पास्ट करोगे ना स्लैक्ड लाइम को तो हमारा जो प्रोड़क्ट फॉर्म होकर आएगा वह हमारा ब्लीचिंग पाउडर बन कर आएगा ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या होता है तो CAO, CL2 होता है तो ब्लीचिंग पाउडर आपका करेक्ट अंसर होगा और यह आप इक्वेशन भी देख सकते हैं नेक्स्ट कोशन आपका यहाप रहा था कि पिंग प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट यह जो है किस राज्य में शुरू किया गया है तो देखे महिलाओं के खिलाप उत्पीडन के बढ़ते मामलों को देखते वे केरल पूलिच ने जो है पिंग प्रोटेक्शन नामक परियोजना को जो है सुरू किया है तो केरल आपका यहाप एक करेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका यहाप रहा था कि नंबर O這邊 in carbon यानि कारवन के सबसे बहारी कोश में झो है यलेक्ट्रोन की संख्या पूछी गई थी तो देखें कारवन का जो अटोमिक नंबर होता है वो 6 होता है और इसमें जो बहारी कोश में ये जो आपके चार इलेक्ट्रोन होते हैं तो चार आपका correct answer होगा next question आपके आप रहा था कि निमले की तत्वो मेशे किसका परमानुक्रमांग जो है ये सबसे अधीक होता है जहां पर option में आपका neon, arsenic, sulfur और phosforus दिया हुआ था तो देखें, neon की atomic number की बात कर ले, तो देखें, neon का atomic number होता है, वो 10 होता है वहीं अगर arsenic की बात कर ले तो 33 इसका परमानुक्रमांग होता है sulfur की बात कर ले तो sulfur का 16 परमानुक्रमांग होता है और phosforus का 15 होता है तो इस recording जो सबसे ज़ाद आपका परमानुक्रमांग है यह आपका arsenic तत्यो का है तो arsenic आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ आप रहा था which is not asexual reproduction यानि इन मेंशे कौन सा अलेंगी के प्रजनन का उदारन नहीं है, जहाँ पर option में आपका grafting, budding, fragmentation और binary fission दिया होगा था तो देखें यह जो आपका grafting है यह आपका अलेंगी के प्रजनन का उदारन नहीं है, तो grafting आपका correct answer होगा, next question चार और पांच ओम की दो प्रतिरोधी, यानि दो resistance, पांच वोल्ट की बैटरी के शाथ समनांतर में जुड़े हुए यानि parallel जुड़े हुए हैं, तो circuit में जो आधारक की मातरा पूछी गई थी तो देखें, यहाँ पे आपका ohms नियम लगता है, ohms law होता, तो ohms का नियम क्या गहता है, तो b equal to ir यह जो ohms का सुत्र होता है इसके अलावा, यह आपका यहाँ पर बोला गया है, कि 5 वोल्ट की बैटरी के साथ जो है, यह आपका समनांतर जुड़ा हुआ है, यानि parallel जुड़ा हुआ है तो देखें, रेजिस्टेंस में जो parallel का formula होता है, यह आपका 1 by r total equal to, 1 by r1 plus 1 by r2 equal to 1 by rn होता है, यह आपका parallel का formula होता है, तो इस formula पर आपको put कर देना था तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि v का हमारा value कितना दिया हुआ है तो देखें, v का जो value है यह हमारा 5 वोल्ट दिया हुआ है और i हमारा नहीं दिया हुआ, r भी हमारा नहीं दिया हुआ है, तो r जो है तो 5 by 12 आएगा, यानि r हमारा कितना हैगा तो 12 by 5 हमारा जो है वो r आजाएगा, तो यहां से easily जो हम i, यानि current निकाल देंगे तो i equal to हमारा क्या हैगा भी भाई आजाएगा तो b हमारा कितना दिया हुआ है, तो 5 दिया हुआ है कि cutaway आलू पर iodine का घोल डालने से उसका रंग जो है, वो गहरा नीला हो जाता है, तो यह किस कारण होता है, यानि किस taste के कारण होता है, तो देगे cutaway आलू पर जो आयोडीन का आप घोल डालोगे ना, तो यह इसका जो रंग होता है वो गहरा नीला हो जाता है और यह जो आपका starch टेस्ट यानि starch परिचन के कारण होता है तो starch टेस्ट आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर आथा कि मुत्र निर्मान का सही क्रम आपको बताना था तो देखें मुत्र का जो formation होता है ना सबसे पहले आपका filtration उसके बाद ultra filtration होता है उसके बाद re-absorvation होता है उसके बाद secretion होता है तो यह क्रम से जिनोंने भी option ठीक किया होगा उनका जो है यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि इन मेंशे कौन सा redox अभी क्रिया का उधारन नहीं है तो देखें इसके option मुझे नहीं मिले है जिस भी बच्चे को अगर इसका option पता है वो comment करके बता सकते है next step का यहाँ पर रहा था कि किस परकार की अभी क्रिया से आउचेप बनता है तो देखें यह जो आपका double displacement reaction होता है इसमें precipitates बनता है यानि आउचेप बनता है तो double displacement reaction आपका correct answer होगा कुशन है था कि पंचायती राजववस्था सर्व प्रत्थम यह किस राज्य में लागू किया गया था तो देखें मैं आपको बता दू कि पंचायती राजववस्था यह जो आपका 2 October 1969 को जो है राजस्थान के नागोर जिले के बगदरी गाउं में जो है यह लागू किया गया था तो राजस्थान आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपके आप रहा था कि इन में से रास्थपदी के द्वारा कौन सा आपातकाल जो है यह नहीं लगाया जाता है तो देखें मैं आपको बता दू कि भारत के शंबिधान में तीन परकार के आपातकालों का जो है उलेख किया गया है अनुचे तीनसो बावन में जो है रास्थरह अपातकाल का उलेख किया गया है अनुचे थीनसो चपन की बात कर ले तो इसमें रास्थपदी आसन के लिए आपका बात किया गया है अनुछे 360 की बात कर ले तो अनुछे 360 में जो है वित्य आपात का प्रबंध जो है वो किया गया है बात कर ले भारत में पहला जो रास्टे आपात का ले यह आपका इंदिरा गांदी के शरकार ने पच्ची nutrition 1975 को लगाया था जब कि देसमें जो आप तक कोई वी वित्य आपा साथकाल से संबंदित नहीं है नेक्स्ट क्विशन आपकक यहां पर आता कि विधूत मोचण का परियोग। Wrista यांत्रिक मसीन होता है जो विदित उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलता है और इसका जो परियोग यानि उप्योग जो है या आपका वाटर पंप यानि पानी के पंप में किया जाता है electric fence में किया जाता है electric mixers में किया जाता है और washing machine में किया जाता है तो इन में से जो भी option में दिया होगा वो आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि 2021 में विस्व कुस्ती championship में रजट पदक यानि silver medal जो है यह किस्ट ने जीता है तो देखें मैं आपके बतारू कि 2021 का जो विस्व कुस्ती championship है न यह आपका ओसलू नार्वे में जो है यह आपका आयोजित किया गया था और इसमें भारत जो है total दो पदक जीता था जिसमें एक रजट यानि एक silver medal और एक bronze medal जो है वो भारत जीता था भारत के पैदान की बात कर ले तो भारत जो है इसमें पदक तालिका में जो है पंदरवे अस्थान पे रहा था और इसमें जो है अनसु मलिक ने जो है 57 किग्रा फ्री स्टाइल में यह जो है silver medal जीती थी तो अनसु मलिक आपका correct answer होगा अगर रजट पदक सौरी यहाँ पर ब्राँज बेडल के बारे में पूछा जाए तो देखें मैं आपको बदा दो कि फ्री स्टाइल अस्पर्दा के 69 किग्रा भार वर्ग में जो है भारत की सरीता मोर ने कान से पदक जीता था तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है next question आपका यहाँ पर रहा था कि पेरियार नदी यह जो कहां से निकलती है यानि यह जो आपका पेरियार नदी है यह किस राजजी में है तो यह आपका केरल राजजी में है तो केरल आपका correct answer होगा next step के यहाँ पर रहा था कि जैन धर्म में जीन का जो अर्थ पूछा गया था तो देखें जैन धर्म में जीन का जो अर्थ होता है वो विजेता यानि विनर होता है तो विजेता आपका correct answer होगा बात कर लें जैन धर्म के बारे में तो देखे जैन धर्म के जो संस्थापक एवं प्रथम जो तिर्थंकर थे न ये रिसब देव थे और 24 वे तिर्थंकर के बारे में भी पूछा जाता है तो जैन धर्म के जो 24 वे तिर्थंकर थे ये भगवान महावीर थे तो ये भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट आपके यहाँ पर रहा था कि पहली बार 1952 में जो है रास्ट्रिय आई की गन्ना ये जो है किसने की थी तो देखे पहली बार जो रास्ट्रिय आई की गन्ना है ये केंद्रे शांकी की संगठन यानि CSO के द्वारा किया गया था तो केंद्रे शांकी की संगठन आप का करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपके आप रहा था कि चलो लोकू महसो यानि जो यह आपका चलो लोकू फैस्टिबल है ना यह किस राज्य में मना जाता है तो यह आपका अरुनाचल परदेश राज्य में मना जाता है तो अरुनाचल परदेश आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट अप कहीं आप रहा था कि इन में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं दिया हुआ है तो जहां पे मुझे तीन आप्सन मिले हैं एक आप्सन आपका दिया हुआ था कि 82 डिगरी पूर्वी पस्चिम दिसांतर को जो है भारत का मानक या मूंतर यानि स्टैंडर्ड मेरीडियन माना जाता है सेकंड आप्सन आपका दिया हुआ था कि उस नकटी बंदिये रेखा एक दूसरे के समनांतर यानि पैरलल होता है तो ये तो कथन आपका सही दिया हुआ है थर्ड आप्सन दिया हुआ था कि एक दुसरे को नहीं काड़ता है तो ये भी आपका आप्सन जो है वो और लेकिन पहला जो आप्सन दिया हुआ था कि 83 डिगरी पूर्वी पस्चिम दिसांतर को तो यह आपका कथन जो है वो सही होता, तो option 1 जो है आपका यहाँ पर correct answer होगा, next कोश है आपका यहाँ आप रहा था, कि नमक तोड़ने के लिए 1930 में गांधी जी के द्वारा कौन सा अंदोलन किया गया था, तो देखें नमक तोड़ने के लिए 1930 में गांधी जी के द्वारा दांडी मार्च किया गया था, तो दांडी मार्च आपका यहाँ पर correct answer होगा, next आपका यहाँ पर रहा था कि अनंत नागेश्वर राव से पहले भारत के मुखे आर्थिक्स लाकार, यह जो कौन थे, तो देखें लार का जो pH मान होता है यह प्रकृति में थोड़ा अपका ACD क्यामी अमलिये होता है, जिसका pH मान 6.8 होता है, तो 6.8 अगर option में दिया होगा, तो 6.8 आपका correct answer होगा, लेकिन लार का जो सामानने pH value होता है वो आपका 5.6 से लेकर 7.9 तक होता है, तो अगर यह value दिया था तो यह आपका correct answer होगा, नेक्स्ट कोशन आपका यह आप रहा था कि Newland का जो अस्टक नियम था न, उसमें किस ततों से शुरू हुआ था और किस ततों तक यह अंतिम हुआ था, तो देखें, मैं आपको बता दू कि Newland के द्वारा 58 ततों की संख्या ग्यात की गई थी, और उन्होंने वरगी करण में सबसे कम जो परमानू द्रव्यमान वाले ततों हाइड्रोजन से सुरू किया था, और थोरियम पर समाप्त किया था, तो हाइड्रोजन से थोरियम आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट क्योशन आपका यह आप रहा था कि AIDS का फुलफॉम पूछा गया था, तो देखें, AIDS का फुलफॉम होता है वो आपका Acquired Immunodeficiency Syndrome होता है, यह आपका 1951 में हुआ था, और उस समय जो योजना आयोक के अध्यस थे, वो आपके पंडी जवारलाल नेहरू थे, तो पंडी जवारलाल नेहरू आपका करेक्ट एंसर होगा, बात कर लिए प्रथम उपाध्यच के बारे में अगर पूछा जाए, तो यह आपके गुलजारी लाल नंदा थे, और यह जो आपका किस मॉडल पर आधारी था, तो देखें, पहली जो पंचवर्सी योजना था ना, यह आपका हेराल्ड मॉडल पर आधारी था, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोश्ण आपका ओम का जो है सुत्र पूछा गया था, तो देखें, ओम का जो नियम होता है ना, वो आपका वी इक्वल टू आईयर होता है, तो वी इक्वल टू आईयर आपका करेक टैंसर होगा, नेक्स्ट कोश्ण आपका यहाँ पर रहा था कि सीवी रमन को नॉबल पुरुषकार, यह जो है कब दिया गया था, तो देखें, सीवी रमन को नॉबल पुरुषकार जो है, यह उनी सो तीस में दिया गया था, नेक्स्ट आपका यहां पर रहा था कि 2021 में यह जो बाल साहिते पुरुषकार है ना यह कितनी भासाओं में दिया गया था तो देखे 2021 का जो बाल साहिते पुरुषकार है यह आपका 22 भासाओं में दिया गया था तो 22 आपका correct answer होगा देखें, मैं आपको बता दो कि आपके एक्जाम में विटामिन से जो हर सिप्ट में प्रेश्ट पूछे जाएंगे, तो जिनका भी आगे आने वाले सिप्टों में एक्जाम है, आप इसे जरूर देख लिजे, जैसे कि वाटर सॉलिबल विटामिन कौन-कौन से होता है, तो विटामिन के, इ, डी और ए होता है, उसके बाद विटामिन ए की बात कर ले, तो विटामिन ए का जो रसाइनिक नाम है, यह आपका रेटिनॉल होता है, और इसकी कमी से जो है नाइट ब्लाइडनेस होता है, विटामिन बी वन का जो रसाइनिक नाम होता है, वो थाइमिन हो प्रोग होता है इसका जो रासाइनिक नाम होता है विटामिन-क कर ले तो इसका जो रसायनिक नाम होता है वह एस्कारबीड़ योchnोर होता है तो next question आपके यहाँ पर रहा था कि जल्ली कट्टू भारत के किस राज्य का एक पारंप्रिक बैल उच्छो है तो देखें यह जो आपका जल्ली कट्टू है यह आपका तमिलाडू और करनाट का एक पारंप्रिक बैल उच्छो है next step का यहाँ पर रहा था कि milk of magnesia या फिर oil of vitrol का जो है chemical formula पूछा गया था तो देखें इन दोनों में से जो भी पूछा गया होगा मैं आपको बता दो कि milk of magnesia का जो chemical formula होता है वो MgOH2 होता है और इसका रासाइनिक नाम की बात कर ले तो magnesium hydroxide होता है वहीं अगर oil of vitrol का पूछा गया था तो oil of vitrol का जो रासाइनिक formula है यह आपका S2SO4 होता है और sulfuric acid का रासाइनिक नाम होता है तो S2SO4 आपका correct answer होगा next step का यहाँ पर रहा था कि रक्त के धक्के जमने से कौन सा vitamin जो आपका संबन दित है तो देखे रक्त का धक्का जो है यह आपका vitamin K की कमी के कारण जमता है तो vitamin K आपका correct answer होगा next step का यहाँ पर रहा था कि विस्व आद्रभूमी दिवस यानि world wetlands day यह जो है कब मनाया जाता है तो देखे विस्व आद्रभूमी दिवस प्रति वर्स जो है घोस्त वहीं अगर वर्तमान की बात कर ले तो वर्तमान में जो लोकसभा का additional जो charge दिया गया है न यह प्रदीब कुमार मुहंती को दिया गया है तो यह भी आपको ध्यान में रखना है next question आपका यहाँ पर रहा था कि भारत के नेपोलियन के रूप में यह जो है किसे जाना जाता है तो देखे भारत का नेपोलियन के रूप में यह समुद्र गुप्त को जाना जाता है तो समुद्र गुप्त आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि helium का oxidation number यानि ऑक्सी करन संख्या पूछा गया था तो देखे हिलियम का जो oxidation number होता है वो आपका 0 होता है तो 0 आपका correct answer होगा next step का यहाँ पर रहा था कि आपका जो उश्नकटी बंदी जो सदा भाहर 1 होते है यानि जो आपके tropical evergreen forest होते है यह किस राज्य में पाए जाते है तो देखे उश्नकटी बंदी जो सदा भाहर 1 है यह मिघाले राज्य में पाए जाते है तो मिघाले आपका correct answer होगा next step का यहाँ पर question आया था आपतन कोन और परावरतन कोन का जो है मान पूछा गया था तो देखे angle of incidence and reflection का जो मान होता है वो 30 degree होता है तो 30 degree आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि प्रकास sensation का अभिक्रिया को जो है balance यानि संतूलन करना था तो देखे यह जो आपके photosynthesis reaction होते हैं यह क्या होते हैं तो plant जिस पर किरिया के तहत अपना भोजन जो बनाता है उसे ही photosynthesis reaction कहा जाता है और चार options जो आपके reaction के दिये हुए थे जिसमें आपको balance करना था तो देखे मैं आपको बता दू कि plant यानि पादब जो होते हैं वो आपके atmosphere से CO2 यानि carbon dioxide लेते हैं और वहीं मैं बात कर लूँ तो जड़ से जो है जो आपको balance करना था तो यह balance आप देख लीजे यही जो आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि black and white photography में किस योगी का उप्योग किया जाता है तो देखे मैं आपको बता दू कि black and white photography में जो है या आपका silver chloride और bromide का जो उप्योग किया जाता है F2O3 अप घटन के बाद यानि जो decomposition के बाद जो है इसका क्या product जो है वो प्राप्त होता है तो देखे यह जो आपका F2O3 को जब आप decompose करोगे ना तो 4 F2 plus 3 O2 आपको मिलेगा तो यह reaction जो आपके हाँ पर correct answer होगा next question आपका आप रहा था कि gypsum को गर्म करने पर यह जो है क्या प्राप्त होता है तो देखे जब आप gypsum को गर्म करोगे ना तो आपको जो है plaster of Paris यानि C-A-S-O-4 dot half S2O plus water जो है वो निकल जाता है तो plaster of Paris आपका correct answer होगा देखे आगे की सिप्टों में जो आपका plaster of Paris आपसे सुत्र पूछा जाएगा तो इसका सुत्र भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश है आपका यह आप रहा था कि परदे पर यह कैसा प्रतिबीन प्राप्त होता है तो देखे मैं आपको बता दू कि सिनेमा अस्क्रीन पर आपके जो प्रतिबीम है ना यानि जो आपके image formed होते हैं वो आपके real और inverted होते हैं यानि उल्टा जो है और वास्त आपका जो है क्या होता है तो उल्टा और आपका वास्तवीक होता है तो उल्टा और वास्तवीक आपका correct answer होगा नेक्स्ट आपका यहाँ पर रहा था कि परमानु क्रामांग बढ़ने पर परमानु तरीजिया और संयोजी इलेक्ट्रोन पर जो है क्या प्रभाव पढ़ता है तो देखें जब भी एटामिक नंबर बढ़ता है तो एटामिक रेडियेश और वैलेंस इलेक्ट्रोन जो है यह भी आपका बढ़ता है तो इंक्रीज आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका यहाँ पर रहा था कि बिजली के बल्व का फिलमेंट यह पतला और लंबा क्यों होता है तो जैसा कि आपको पता है कि बिजली के बल्व का जो फिलमेंट है यह आपका किसका बना होता है तो यह आपका टंगस्टन का बना होता है और हाई एक्षभ भूमी है प्लांट इसनर यह पूछा जारा अगर कोषे hea पूछा जाता है कि भूमी में जल के अंदर जल और बीट को क्या जाता है। तो उस भाली में डीया तो डीचे है वे श्मस कि जीड़ान यह जाती है, लेकिन मान reinshrad को जो आपका infiltration कहा जाता है तो infiltration आपका यहाँ पर correct answer होगा तो इतने कोशन जो आज मुझे बच्चो के जारा भी ले है जो कि 100% real और authentic है तो अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को जो लाइक जरू कर दीजेगा इसी तरह का real content पाने के लिए जो है चैनल को subscribe जरू कर दीजेगा तो मिलते हैं नेक्स टूड़े हैं तब तक thank you all the best